नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। Pakistan ने प्रधानमंत्री Narendra Modi समेत दुनिया के कई नेताओं को शंघाई सहयोग संगठन की इसी साल अक्टूबर में होने वाली बैठक के लिए न्योता भेजा है। आपको बता दें कि CHG की मेजबानी बारी-बारी से सभी देशों के पास आती है। पहले की मिन्नत, फिर Pakistan ने Pm modi को न्योता भेज दिया है। अब Pm modi जाएंगे Pakistan या नहीं, चलिए आपको सब कुछ विस्तार से बताते हैं आज के हमारे खास शो बियॉन्ड बॉर्डर में। चलिए शुरू करते हैं।
क्या Pakistan जाएंगे Pm modi? पहले की मिन्नत, फिर Pakistan ने मोदी को भेजा न्योता। Pm modi ने पाक को दिया था कड़ा मैसेज। भारत के सामने भीगी बिल्ली बना Pakistan.
भारत Pakistan के रिश्ते कभी सहज नहीं रहे। भारत पर हुए आतंकी हमलों के सूत्रधार वहीं पर पाले पोसे जाते हैं। पड़ोसी ने छलकपट के सहारे कई बार भारत को हराने के सपने देखे। भारत के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर चलाना उसकी फितरत है। नापाक एजेंडा चलाने के चक्कर में Pakistan को हर बार लोहे के चने चबाने पड़ते हैं। इसके बावजूद वो सुधरने को राजी नहीं है। एंटी इंडिया मुहिम के बीच Pakistan ने प्रधानमंत्री Narendra Modi को न्योता भेजा है। Pakistan अक्टूबर के महीने में समूह के प्रमुखों की परिषद की बैठक की मेजबानी कर रहा है। इसीलिए शहबाज शरीफ की सरकार ने कार्यक्रम में आने का निवेदन किया है।
Pm modi जाएंगे या नहीं?
अब इस न्योतों को मोदी स्वीकार करेंगे या नहीं, ये सवाल अपनी जगह बना हुआ है। 15-16 अक्टूबर के इस कार्यक्रम को लेकर विदेश मंत्रालय का आधिकारिक जवाब आने से पहले फिलहाल तो यही कहा जा सकता है कि मोदी इस आमंत्रण को इग्नोर कर सकते हैं। अभी तक के संबंधों और हालातों पर गौर करें तो Pm modi के इस्लामाबाद जाने का सवाल ही नहीं होता है। शहबाज शरीफ के भाई नवाज शरीफ के साथ प्रधानमंत्री मोदी के ठीक-ठाक तालमेल के बावजूद भारत Pakistan में मेल मिलाप की संभावना ना के बराबर है। भारत का दो टूक कहना है कि पीओके पर उसके अवैध कब्जे के अलावा कश्मीर मुद्दे पर Pakistan के साथ चर्चा करने के लिए कुछ भी नहीं बचा है। Pm modi के फैसले पर नजर रखने वालों का मानना है कि यूं तो वो राष्ट्रीय अध्यक्षों के शिखर सम्मेलनों में नियमित रूप से शामिल होते हैं, लेकिन वो इसी साल कजाकिस्तान में आयोजित सम्मेलन का हिस्सा नहीं बने। हालांकि इसकी वजह जुलाई में शुरू हुए संसद सत्र की तारीखें थी। इस बार भी पूर्व निर्धारित कार्यक्रमों की वजह से छोटे शरीफ की बैठक को बाईपास किया जा सकता है। SCO की CHG में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक मंत्री को भेजने की प्रथा रही है, जिसके तहत विदेश मंत्री जयशंकर ने पिछले साल बिश्केक में CHG की बैठक में शामिल हुए थे।
SCO से चलता है चीनी एजेंडा।
इस संगठन में चीन का प्रभुत्व है। अहम पदों पर शी जिनपिंग के लोग बैठे हैं। भारत इस प्लेटफॉर्म पर बेहद बैलेंसिंग रिएक्शन देता है। एक्सपर्ट इसे पश्चिम विरोधी मंच मानते हैं। भारत भी चीन की चालबाजी से सावधान रहता है। पिछली मीटिंग में भी भारत ने हर बार की तरह चीन के बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट से दूरी बनाने के फैसले पर कायम रहने का ऐलान किया था। SCO शायद इकलौता बहुपक्षीय मंच है जहां भारत Pakistan साथ काम करते हैं। इसी कड़ी में पिछले साल तत्कालीन पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो SCO के विदेश मंत्रियों की बैठक में हिस्सा लेने भारत आए थे। इस तरह के मेल मिलाप इसलिए संभव हो पाते हैं क्योंकि SCO का चार्टर सदस्य देशों को द्विपक्षीय मुद्दे उठाने की इजाजत नहीं देता है। ये न्योता CHG बैठक के लिए SCO प्रोटोकॉल के तहत आया। जम्मू में बीते दो महीने से लगातार हो रहे आतंकी हमलों की वजह से मोदी के जाने के आसार कम ही हैं। 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस के मौके पर
Pm modi ने Pakistan को दी कड़ी चेतावनी।
कारगिल विजय दिवस पर प्रधानमंत्री मोदी ने द्रास से Pakistan पर ऐसा वार किया था जिससे Pakistan बिलबिला गया था। Pm modi ने कहा था कि Pakistan ने अपने इतिहास से कुछ नहीं सीखा। कारगिल युद्ध में हमने सत्य, संयम और साहस का परिचय दिया। भारत उस समय शांति का प्रयास कर रहा था, लेकिन Pakistan ने इसके बदले में अपना अविश्वासी चेहरा दिखाया। मैं आतंकवाद के सरपरस्तों को बताना चाहता हूं कि उनके नापाक मंसूबे कभी कामयाब नहीं होंगे। कारगिल युद्ध में Pakistan को मुंह की खानी पड़ी थी। आतंकवाद को हमारे जाबाज पूरी तरह से कुचलेंगे, दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। इसी के साथ आपको बता दें कि हाल ही में Pakistan की तरफ से जम्मू कश्मीर में काफी आतंकी हमले हुए हैं, जिसकी जैश से जुड़े कश्मीर टाइगर्स ने जिम्मेदारी ली थी।
आतंकियों से मुठभेड़ में सैन्य अफसर समेत पाँच जवान हुए थे शहीद।
जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में आतंकवादियों के साथ एनकाउंटर में गंभीर रूप से घायल हुए एक अधिकारी सहित पाँच जवानों की तगड़े इलाज के दौरान अस्पताल में मौत हो गई थी। न्यूज एजेंसी ने अधिकारियों के हवाले से बताया था कि मुठभेड़ तब हुई जब राष्ट्रीय राइफल्स और जम्मू कश्मीर पुलिस के विशेष अभियान समूह के जवानों ने देर शाम डोडा शहर से लगभग 55 किलोमीटर दूर देसावन क्षेत्र में धारी गोटा उदार बागी में एक संयुक्त तलाशी अभियान शुरू किया। फिर थोड़ी देर की गोलीबारी के बाद आतंकवादियों ने भागने की कोशिश की। एक अधिकारी के नेतृत्व में बहादुर सैनिकों ने चुनौतीपूर्ण इलाके में घने जंगलों के बीच उनका पीछा किया, जिसके बाद रात को करीबन 9 बजे के आसपास जंगल में एक और मुठभेड़ हुई। अधिकारियों ने बताया कि इस मुठभेड़ में पाँच जवान गंभीर रूप से घायल हो गए थे, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। उसके बाद अगली सुबह इलाज के दौरान सभी ने दम तोड़ दिया।
शहीद जवानों ने सेना का एक अधिकारी और तीन सैनिक व जम्मू कश्मीर पुलिस का एक कर्मी शामिल है। इसमें 16 आर्मी कोर, जिसे व्हाइट नाइट कोर के नाम से भी जाना जाता है, उसने कहा कि अतिरिक्त सैनिकों का डोडा ने मुठभेड़ क्षेत्र में भेजा गया है। पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। आतंकवादी संगठन कश्मीर टाइगर्स ने डोडा हमला के ज़िम्मेदारी ली थी। ये संगठन जैश ए मोहम्मद का ही ऑफ़ शूट है, जिसने हाल ही में कठुआ में सेना के काफिले पर हुए हमले की ज़िम्मेदारी ली थी। पिछले कुछ हफ्तों से जम्मू क्षेत्र में कई स्थानों पर हुए आतंकी हमलों के बाद सुरक्षा बल हाई अलर्ट पर है। भारतीय सेना ने 14 जुलाई को कुपवाड़ा ज़िले में नियंत्रण रेखा पर घुसपैठ की कोशिश को नाकाम करते हुए तीन आतंकवादियों को मार गिराया था। इसके बाद जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा के केरन इलाके में सेना ने एनकाउंटर में दो आतंकियों को मार गिराया था। सेना को यहाँ कुछ आतंकियों के छिपे होने की सूचना मिली थी, जिसके बाद सर्च ऑपरेशन चलाया गया था। इसी दौरान आतंकियों सेना के बीच मुठभेड़ शुरू हो गई। उधर डोडा में भी दो जगह एनकाउंटर चलाया गया था। इसके बाद तगड़े आतंकवादियों के हमले में दो सैनिक घायल हो गए थे। सेना के अधिकारियों ने बताया कि कस्तीगढ़ इलाके में जगनबाटा गाँव में देर रात स्कूल में बने अस्थायी सुरक्षा शिविर पर आतंकियों ने गोलाबारी की। इसमें दो जवान घायल हुए। सेना ने फायरिंग की तो आतंकी जंगल की ओर भागे। वहाँ सेना ने उन्हें घेरा रखा था। यहाँ सेना और आतंकियों के बीच रुक रुकाकर फायरिंग हो रही थी। वहीं ज़िले में एक अन्य जगह भी एनकाउंटर जारी है और सेना ने फिर आतंकवादियों को ढेर कर दिया। तो इन घटनाओं को देखते हुए लगता तो नहीं है कि Pm modi Pakistan जाएँगे। अब इसी के साथ ये भी जान लेते हैं कि
SCO में भारत और Pakistan है पूर्ण सदस्य।
SCO में चीन, रूस के साथ भारत और Pakistan पूर्ण सदस्य हैं। SCO में चीन का दबदबा है। चीन ने इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल बीआरआई को प्रमोट करने के लिए किया था। हालाँकि भारत ने कभी भी चीन की इस परियोजना का समर्थन नहीं किया है और बीते साल भी SCO के संयुक्त साझा बयान में भारत ने बीआरआई का ज़िक्र नहीं किया था। SCO एकमात्र बहुपक्षीय संगठन है जिसमें भारत और Pakistan साथ काम करते हैं।
क्या है SCO संगठन?
SCO एक स्थायी अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यह एक राजनीतिक, आर्थिक और सैन्य संगठन है जिसका लक्ष्य क्षेत्र में शांति, सुरक्षा एवं स्थिरता बनाए रखना है। वर्ष 2001 में इसका गठन किया गया था। SCO चार्टर पर वर्ष 2002 में हस्ताक्षर किए गए और वर्ष 2003 में इसे लागू किया गया। इस संगठन का उद्देश्य सदस्य देशों के बीच आपसी विश्वास और सद्भाव को मज़बूत करना है। राजनीति, व्यापार और अर्थव्यवस्था, अनुसंधान तथा प्रौद्योगिकी एवं सांस्कृतिक के क्षेत्र में प्रभावी सहयोग को बढ़ावा देना है। शिक्षा, ऊर्जा, परिवहन, पर्यटन, पर्यावरण संरक्षण आदि क्षेत्रों में संबंधों को बढ़ाना है। संबंधित क्षेत्र में शांति, सुरक्षा और स्थिरता सुनिश्चित करना है। SCO के सदस्य देशों में चीन, रूस, Pakistan, Bharat, Tajikistan, Uzbekistan, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान सदस्य देश है। अब Pm modi को Pakistan जाना चाहिए या नहीं, ये हमें कमेंट सेक्शन पर आप अपनी राय जरूर बताइए। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.